मेरे पैरे बच्चो आप सभी को सबसे पहले जैहिन आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे इंडिया में 21 के लिए कौन सी ऐसी प्राइवेट मेडिकल कोलेज होगी जिसकी फीस बहुत ही कम होगी और वो कम माक्स पर ही मिल जाएगे तो मैं आपको 6 लाग की फीस की प्राइ कौन सी कोलेज है उसकी फीस क्या रहेगी होस्टल और मैस फीस क्या रहेगी इसके अलावा उसकी कटोफ क्या रह सकती है कितनी माक्स पर कटोफ जा सकती है तो वीडियो सुरू करने से पहले आपको इंपोटेंट बात ये बता देता हूं कि अगर आप काउंसलिंग के बारे की बुक में मैंने बहुत ही अच्छी तरह से ये डिस्क्राइव कर दिया है आपको पूरी तरह से समझा दिया है कि कौन-कौन से उपन स्टेट हैं उनकी फीस क्या रहेगी प्रिवेस एर की कटोफ दे क्या आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपको कहां एडमिसन मिल सकता है इसी प्रकार से ओल इंडिया कोटा की बुक में भी सारा दिया हुआ है 24 फिल कैसे कर सकते हैं प्रिवेस एर में क्या कटोफ रही थी फीस क्या है कौन सी गौर्मेंट मेडिकल कोलेज की फीस सबसे ज़्यादा है किन-किन बातों का हमें काउंसलिंग के समय ध्यान रखना चा सकते हैं या हमारी वेबसाइट www.sopraeducation.com से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं तो वीडियो सुरू करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ऐसी कौन सी कोलेजे हैं जिनकी सबसे कम फीस है तो मैं आपको बताऊं 36 गड़ इस्टेट इस बार एक ऐसा इस्टेट है जिसकी 53 सबसे कम रहेगी इस साल के लिए सबसे कम फीस की कोलेज 36 गड़ स्टेट में रहेगी बाकी किसी स्टेट में इन से कम फीस की कोलेज नहीं हैं यहां पर yearly fees है पर year जो इसकी fees है वो इसकी fees है 6,45,156 रुपीज ये इसकी yearly fees है और ये 21 में भी यही fees रहेगी यानि कि जो इसकी fees है वो 6,45,156 रहेगी अब यहाँ दो college है 36 गड़ में जो दूसरी college है वो है रिम्स राइपूर यानि कि राइपूर मेडिक राइपूर इंस्टिटूट ओफ मेडिकल साइंसेज राइपूर ये दूसरी private college है तो यहाँ दो private college है इसकी जो fees है वो 6,156 रुपीज है यानि कि 6,156 रुपीज है वो इसकी fees है पर year की ये दोनों college की अलग अलग fees है और ये 21 के लिए applicable रहेगी अब इनमें हम seats की बात करें तो इसमें जो total seat हैं इन दोनों college में इनमें तीन प्रकार की seat हैं एक तो उन candidate के लिए जो 36 गड़ के रहने वाले हैं 50% seat है उनकी होती है तो 64 seats जो 36 गड़ इस्टेट के domicile candidate है उनके लिए 64 seats जरुआ है उसमें उनका quota होता है UR के लिए अलग हैं OBC के लिए अलग SCST के लिए अलग तो ये category wise seat हैं इसके अलवा 64 seat हैं वो management quota के लिए हैं यदि कि उसमें other state के candidate apply कर सकते हैं इसमें कोई किसी प्रकार का category नहीं है इसमें सरफ general category ही treat किया जाता है other state candidate को 22 seats से वो NRI candidate के लिए हैं तो इस प्रकार से दोनों को लेजों में यानि कि 150 seats रायपूर में हैं और 150 seats बिलाई में हैं तो दोनों में इस प्रकार से ये seat हैं अब हमें इसकी बात कर लेते हैं इसके अलावा हमरे पास में क्या other expense रहेगा तो इसमें 2 लाख रुपे आपका मैस का और इसका होस्टल का charge लगेगा per year का 2 लाख रुपे होस्टल प्लस मैस का charge लगेगा यहां की एक खासवात यह है कि इसमें एक साल की bank guarantee ली जाती है एक साल की fees की bank guarantee ली जाती है अगर आप admission लेते हैं इस college में तो 6 लाख 45,156 रुपे आपको bank guarantee देनी होगी और इसमें लेते हैं तो 6 लाख 156 रुपे आपको bank guarantee देनी होगी bank guarantee का मतलब है अगर आपके पास में bank में कोई FD वगरा है तो उसके against आपको bank guarantee देगा या फिर इतना amount आप bank में deposit करके bank आपको guarantee दे सकता है तो ये इस परकार से इसमें दिया हुआ है बाकी पूरा मैंने state quota की book में open state में 36 कट का 242 page पर अच्छी तरह से समझाया गया है कैसे आपने admission लेना है कैसे first round की इसमें क्या क्या condition है सब कुछ आपको उसमें समझाया गया है कोण से open state है तो आप state quota की book में ये सारा सब कुछ देख सकते हैं तो ये तो हो गया इसकी fees और seat matrix के बारे में अब हम इसमें बात करेंगे cut off के बारे में क्योंकि cut off ही सबसे ज़्यादा matter करती है तो cut off इसकी क्या रह सकती है 21 के लिए तो इसकी जो 21 के लिए cut off रहेगी वो 520 marks cut off रहेगी इन दोनों को colleges की इसमें जो संक्राचारिय की cut off है वो थोड़ी ज़्यादा रहती है 3-4 marks ज़्यादा रहती है और राइपुर की cut off कम रहती है तो आप पहले संक्राचारिय को prepare कर सकते है तो इसकी जो इस साल के लिए cut off रहेडी है वो 520 cut off रहेगी तो ये जानकारी थी lowest fees की private medical college के बारे में जो 21 में रहने वाली है बाकी state की fees काफी ज्यादा 10 लाग से उपर ही रहेगी करनाट का केरिला तिरपुरा का अलग से मैं एक वीडियो बना दूगा क्या उनकी cut off रह सकती है क्या उनकी fees रहेगी तो तब तक हम इजाज़त लेते हैं आप से next वीडियो में मैं आप से फिर मेलूँगा तब तक के लिए जैएं